इस फिल्म में एना नाम की लड़की दिखाई है, जिसके बाल उसी के पीरियड का खून पीकर तरह तरह के कांड करते हैं दोस्तों। तो आपको ये कहानी सुनकर बहुत मज़ा आएगा। तो शुरुआती सीन में ऐसा दिखाया है कि यहाँ पे छोटी एना है और उसकी बड़ी बहन लिंडा उसके बाल में शैम्पू करती है। शैम्पू करते वक्त उसके बाल झड़ जाते हैं और उसे सिर पर घाव हो जाता है। उस घाव को देखकर एना बहुत चिल्लाती है और शीशा नीचे गिरा देती है। वहीं पर सीन कट हो जाता है। उसके बाद हमें फैक्ट्री का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर कुछ वर्कर्स विग बनाने का काम कर रहे होते हैं। तो इस सीन का कनेक्शन क्लाइमैक्स के कनेक्शन के साथ है दोस्तों, तो यह ध्यान रखना। अब सीन शिफ्ट होता है सत्रह साल बाद 1989 में, जहां एना बड़ी हो गई है, फिर भी उसको अपने बाल थे उसके बाल हार्ड और कर्ली होने के वजह से वह बाल को कॉम नहीं कर पाती, इसलिए वह उसके बालों को वैसे ही बांध कर रखती है।
यहाँ एना कल्चरल नाम के कंपनी में काम करती थी, पर बाल ठीक न होने के वजह से उसे अभी तक चैनल होस्ट का जॉब नहीं मिला था।
इस वजह से उसके पास हमेशा पैसों की तंगी रहती थी।
हमेशा की तरह एना आज भी ऑफिस में पहुंचती है। वहां उसे पता चलता है कि कंपनी का मालिक ब्रांड मेडिसन वहां पर आया हुआ है। वह कंपनी का हेड एडिना को निकालकर किसी दूसरी मॉडल को वहां का हेड बना देता है। यहाँ पर मेडिसन की मंशा ये थी दोस्तों कि अगर वो किसी अच्छी मॉडल को हेड रखता है तो कंपनी की और भी तरक्की होगी। कल्चरल नाम के इस चैनल में एना का बॉयफ्रेंड जूलियस भी काम करता था, जो कई वीडियो होस्ट कर चुका था। पर एना का दिन खराब चल रहा होता है, क्योंकि जब एना अपना काम ख़त्म करके अपने बॉयफ्रेंड जूलियस के पास जाती, तब वो उस पर बेवजह गुस्साने लगता है और आखिरकार ब्रेकअप कर कर किसी और के साथ डेट पर जाने की बात करता है, जिससे परेशान होकर एना वॉशरूम में जाकर रोने लगती है और सोचती है कि जूलियस, जिसने अभी कुछ महीने पहले चैनल को ज्वाइन किया था, वो रिसेप्शनिस्ट से सीधा चैनल का होस्ट बन गया और वह चार साल से चैनल का होस्ट नहीं बन पाई। इसी वजह से वो परेशान हो जाती है। आगे ऐसा सोचते हुए एना अपने घर जाती है और बेड पर बैठकर सोच रही होती है, तभी उसका मकान मालिक वहाँ पर उसे रेंट के लिए पैसे मांगने के लिए नॉक करता है।
और एना छुपके से अंदर छुप जाता की तरह एना अगले दिन जॉब पर जाती है, जहां चैनल की न्यू हेड जोरा सबकी इंटरव्यू ले रही होती है।
हमेशा
जोरा की मंशा ये होती है कि जो काम करते हैं उन्हें वो रखना चाहती थी और जो काम नहीं करते हैं उन एम्प्लॉयज़ को वो हटाना चाहती थी। तो वह एना को इंटरव्यू के लिए बुलाती है और एना से कुछ सवाल पूछती है, जिसका एना अच्छे से जवाब देती है। उससे खुश होकर जोरा एना से पूछती है, तुम्हें कंपनी में काम करते हुए इतने साल हो गए, फिर भी तुम्हें यहाँ प्रमोशन क्यों नहीं मिला? उस पर एना बोलती है कि मुझे यहाँ किसी ने सीरियसली नहीं लिया। उसके बाद एना जोरा को एक अच्छा सा प्लान बताती है जिससे कंपनी की तरक्की हो। उसे सुनकर जोरा खुश हो जाती है और पूछती है एना से कि तुम्हारे बाल कौन संवारता है? अगर तुम्हारी अपीयरेंस ठीक होगी तो कंपनी की और भी तरक्की होगी, तुम्हें चैनल होस्ट का जॉब भी मिल सकता है। ऐसा कहकर उसे एक वर्जिया नाम के सलून का पता बताती है। कार्ड थमाकर बोलती है कि तुम विग पहन लो।
क्योंकि एना
चैनल का होस्ट बनकर प्रमोशन पाना चाहती थी, इसलिए वो विग बनाने की सोचती है। वहाँ से वो अपने अंकल के यहाँ जाती है, जहाँ उसके अंकल अपने बच्चों को डायन यानी विचेस की कहानियाँ सुना रहे होते हैं और वह एना को देखकर एकदम से चुप हो जाते हैं और पैसों की तंगी होने की वजह से एना की आंटी उसे 500 डॉलर वीक के लिए दे देती है। अंकल के घर से लौटते वक्त एना को उसके अंकल एक विच की बुक देती है, जिसे वह न चाहते हुए अपने पास रख लेती है। अगले दिन एना अपने ऑफिस से छुट्टी लेकर वर्जियास के ऑफिस में जाती है, जहां वो साढ़े चार सौ डॉलर देकर अपने बालों में विग लगाना शुरू कर देती है। विग लगाते वक्त उसके सिर में पहले से घाव होने के वजह से उसे बहुत सा दर्द होता है और वह वह सहन नहीं कर पाती और बेहोश हो जाती है। उसके बाद जब वो होश पर आती है तब वो खुद को पहले से ज़्यादा खूबसूरत पाती है। उसके बाद एना अपने नए बालों के साथ जब घर पर होती है तभी उसका मकान मालिक घर पर आकर किराए न देने की बात करता है और पाँच दिन में घर खाली करने के लिए कहता है। उससे परेशान होकर एना खुद को रिलैक्स करती है और अंकल की दी गई हुई किताब को पढ़ना शुरू कर देती है, जिसमें एना पढ़ती है कि एक औरत अपना काम करते हुए वापस आ रही होती है, तभी उसे एक पेड़ दिखता है जिसमें ब्लैक कलर के मॉस लगे हुए होते हैं, जिसे वह काट कर अपने बालों में लगा देती है, जो एक विग की तरह दिख रहे होते हैं। उसके आगे एना कुछ पढ़ पाती उससे पहले उसे नींद आ जाती है और वो सो जाती है। अगले दिन जब एना ऑफ़िस में जाती है, तब सब लोग उसको देखकर उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं, जिसे सुनकर एना बहुत खुश हो जाती है। अगले ही वक्त हमें एना को जोरा के साथ मीटिंग में दिखाई जाता है, जहां जोरा एना के कॉन्सेप्ट यूज़ करके नया लाइव शो बनाने का सोचती है। उसके बाद एना जोरा से चैनल का होस्ट बनने की रिक्वेस्ट करती है, फिर भी जोरा उसे कहती है कि सोचकर बताऊंगी।
जिसके बाद उसके फिंगर में उसके बाल चिपके हुए मिलते हैं, उसे वो हटा देती है।
एक दिन एना घर पर होती है, तभी उसका मकान मालिक उसके घर में ज़बरदस्ती आ जाता है और उसका रेप करने की कोशिश करता है। एना बड़ी चालाकी से उसके सीने में छुरा घुसेड़ देती है। उस वजह से मकान मालिक नीचे गिर जाता है और एना बेहोश। जब वो उठती है तब वह देखती है कि उसके बाल लंबे हो चुके हैं और वो मकान मालिक के सीने में बने हुए घाव में घुस जाते हैं और उसका पूरा खून पी लेते हैं। उसके वजह से मकान मालिक वहीं पे मर जाता है। यह सब देखकर एना घबरा जाती है और वह मकान मालिक की लाश साइड की कॉलोनी के कूड़े में फेंक देती है। दूसरे दिन वहाँ पुलिस आती है, पर वह यह पता नहीं लगा पाती कि मकान मालिक की मौत कैसे हुई। एक दिन जब एना को पीरियड आता है तब वो पैड लेने शोकेस के पास जाती है। तब वो देखती है कि उसके बाल खुद से बड़े लंबे हो गए हैं और वह उसके अंदर जाकर उसके पीरियड का खून पीने लग जाते हैं और खून पीने के बाद उसके बाल खुद से ही ठीक हो जाते हैं। और एना की आँखों का कलर चेंज हो जाता है, जैसे कोई अंदर उसके चुड़ैल हो, ऐसे दिखता है। एक दिन एना ऑफ़िस की पार्टी में साइड में चिल कर रही होती है, तभी उसका बॉयफ्रेंड जूलियस वहाँ पर आ जाता है। एना को मनाने की कोशिश करता है और ब्रेकअप से जुड़ी जो भी उसने बातें की थी उसके बारे में वो सॉरी कहता है, जो कि एना भी उससे प्यार करती थी, इसलिए वो जल्द मान जाती है। उसके बाद जूलियस एना को उसके घर ले जाता है और वो उन दोनों में इंटीमेट सीन शुरू हो जाता है। उसके बाद एना का आई कलर चेंज हो जाता है और वो जूलियट पर अटैक कर देती है। उसकी वजह से जूलियस मर जाता है और उसके अंदर का खून उसके बाल पी लेते हैं। ये सब होने के बाद एना वहाँ से भाग कर आ जाती है। एना लिंडा को फ़ोन करती है और कहती है कि अंकल की दी हुई विच की बुक पढ़े और उसमें जब वह औरत विग लगाती है उसके आगे की कहानी वह लिंडा को बताने के लिए बताती है।
उसकी बहन कहानी पढ़ते हुए कहती है कि एक औरत जो जंगल से काम करते हुए आती है, उसे एक ब्लैक मॉस का पेड़ दिखाई देता है, जिसे
जिसे बालों के जैसे काले मॉस लगाए हुए होते हैं, उसको काटकर वो विग बना लेती है और पहन लेती है, क्योंकि वो ब्लैक मॉस चुड़ैल के होते हैं। इसी वजह से वो अपनी प्यास बुझाने के लिए इंसान का खून करके उनका खून पी लेते हैं।
इसी के साथ एना को उसके साथ होने वाली सभी घटनाएँ याद आने लग जाती है और उसे यह समझ में आ जाता है कि उसके विग में एक चुड़ैल की विग है।
एना अपने सिर में से वह विग हटाने का निर्णय लेती है और विग के सैलून में जाती है।
जैसे ही वह हेयर स्टाइलर एना की विग को काटना शुरू करती है, वैसे ही एना के आई का कलर चेंज हो जाता है और वह उस पर अटैक कर देती है। उसी के साथ वहाँ के सभी लोगों को मारकर एना के बाल उनका खून पी लेते हैं। यह देखकर एना घबरा जाती है और वहाँ से भी भाग जाती है। एना जोरा को कॉल करने की कोशिश करती है, पर जोरा फ़ोन नहीं उठाती, इसलिए एना ऑफिस में जाती है। वहाँ जाकर देखती है तो ऑफिस में एक उसके कलीग की मौत हो चुकी है और जोरा वहाँ पर बैठी हुई होती है। वह जोरा की तरफ देखती है और पूछती है कि यह कैसे हुआ, तो जोरा कहती है कि मैंने भी वर्जिया ऑफिस से विग लगवाई थी और मुझे भी वैसी ही तकलीफ़ हो रही है जैसे एना को हो रही है। दोनों भी बताते हैं कि हम दोनों ने चुड़ैल की विग लगवाई है, अब इससे छुटकारा कैसे पाए। इस वजह से जोरा कहती है कि मैं अपनी विग खुद से ही काट लूँगी। उस पर एना कहती है कि ऐसा करना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। पर जोरा एना की बात नहीं मानती और विग काटने लगती है, पर उसके बाल उसे फांसी के फंदे में लटका देते हैं और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है और एना वहाँ से भी भाग जाती है। आखिरकार एना को उसके शो का होस्ट बना दिया जाता है और वह शो चालू रखती है। पर एक दिन शो करते वक्त एना को जोरा की आत्मा दिखाई पड़ती है, जिसे देखकर एना बहुत डर जाती है। एना को जोरा की आत्मा बार बार दिखाई देती है। एना इस बारे में अपने कलीग को बताती है, पर उसकी कलीग विश्वास नहीं करती। तभी जोरा उस पर हमला करती है और एना वह सब देखकर डर जाती है और वहाँ से भाग जाती है।
जोरा से भागते भागते एना एक कमरे में आकर छुप जाती है और वो जहाँ देखती है कि जोरा ने उस ऑफ़िस के सभी कलीग्स को मार दिया होता है और उस कमरे में बंद कर दिया होता है। एना वहाँ से भागते हुए नीचे की तरफ़ आती है। वहाँ उसको एक कलीग मिलती है और वो भी उसे कहती है कि जोरा उसको पीछे पड़ी हुई है और दोनों को वो वहाँ से भागने की सलाह देती पर जोरा उस पर भी अटैक कर कर उसे मार देती है। जोरा ने जितने भी सभी लोगों को ऑफ़िस में जितने भी लोगों को मारा हुआ होता है, सभी एना के पीछे पड़ जाते हैं। एना भागकर एक डेस्क के नीचे छुप जाती है और सिगरेट पीते पीते उसे एक बात याद आती है, जब वो विग लगाने गई थी तब हेयर स्टाइलर ने उसे एक लोशन दिया था लगाने के लिए। साथ में एक बात कही थी कि बालों को कभी मत भिगोना। उसी को याद करके एना फायर अलार्म को ऑन कर देती है और सभी ऑफ़िस में बारिश शुरू हो जाती है। साथ ही सभी चुड़ैलों की मौत हो जाती है। एना अपने विग को वहीं पर काट लेती है और वहाँ से चली जाती है। फ़िल्म के लास्ट सीन में हमें यह दिखाया जाता है कि विग बनाने वाले वर्कर्स काम कर रहे होते हैं और यहाँ ब्रैड मैडिसन जो कल्चरल कंपनी का मालिक था, उसे खड़ा दिखाया जाता है। और यहाँ कहानी ख़त्म हो जाती है। इस फ़िल्म का सीज़न टू भी आने वाला है गाइज़। आप कितने एक्साइटेड हो, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।